हेलो दोस्तों आज पोकेमोन आर्केस के बारे में बात करेंगे विद डीटल्स में इंटाइक वीडियो ज़रूर देखना आज हम पूरा वीडियो में एक्स्प्लेइन करेंगे आर्केस के बारे में चलिए शुरू करते हैं लेजेंडरी पोकेमोन आर्केस को गौड बोलता है पोकेमोन का एक तरह सबसे पहले आर्केस का जन्म हुआ था एक एक से फिर आर्केस एक तरह से हम बोल सकते हैं आर्केस ने सभी पोकेमोन को जन्म दिया था एर आर्केस को पहले तीन पोकेमोन को जन्म दिया था वो पहला थ ट्याल का सेradas और करके आट को 1015 और कोणों दिया था कोकोछ डिया था पोकेआ टायार किया था जिसके आंदा 66 पोकेआमोन लेजनेडरी कोकेववन था एंड आर चैस का स्पेसल अबिलिटी है بعد को क्रियेट करना जैसे अर यसके अठी 1015 फोक्रोंट को क्रियेट किया था एंड आर्ट का एथ एक और बात जो आपको नहीं पता था ओह और गैस का एक अनीमी है जिसका नाम है भोलो 4th नूमबर पार कैस का डिसाइनर यूची मुराशा और कैस का आर्टिस्ट है सुगूरू नकाटँवी और 6 नूमबर पार पोकेम्ट मूवी पॉगमान लेजजन अफ आर्ट कि आप किया में पार्ट था कभी भी मर नहीं सकता ऐसा Pokemon RKS है क्योंकि RKS थो सबकी गौड है इसलिए RKS कभी मर नहीं सकता वीडियो का अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसे न्यू इंट्रेस्टिंग वीडियो डीटल्स में देखने के लिए 9 नमबर पर आता है RKS के पास वाल का सबसे एटाक का जेलनी की ताकत है मतलब कोई भी Pokemon हो जो RKS के उपर हमला कर सकता है बट RKS के पास उसकी एंटीडोड है ऐसा ही बोल सकते है उसके पास एंटीडोड है एटाक की जेलनी के लिए अबर पर है RKS किसी टाइब की Pokemon में चेंज हो तो उस टाइब की सबसे strongest Pokemon बन जाएगा जैसे हम एक जल्मपल से हम समझते है RKS ने फार टाइब में एक Pokemon से बतल गया फिर उसको फार टाइब के सबसे strongest Pokemon बन जाएगा उसको किसी फार टाइब Pokemon किसी को नहीं हारा सकता वैसे एक उसने तो ग्रैस टाइब में Pokemon को चेंज हो जाएगा तो उसको भी कोई ग्रैस टाइब बाव से किसी Pokemon को भी सबसे ताकत पर Pokemon बन जाएगा ऐसी तरह इसको आरिके उसको गॉल्ड ओफ गॉल्ड ओफ पोकेमान बोलते हैं अचका वीडियो का ऐसा लगा कॉमेंट करके जरू बतन और वीडियो का अच्छा लगे तो लाइक एंड चल गदरो सब्सक्राइब करना मिलते हैं नेक्ट वीडियो पर जाहे नजाए भारत